जितने भी विद्यार्थी ओ एफ एस एस से इंटर सत्र 2024 से 26 में नामांकन के लिए आवेदन किए हैं, तो अभी तो आप सिर्फ अप्लाई किए हैं, अभी आपको पता नहीं है आपका किस स्कूल कॉलेज में किस स्ट्रीम से आपका नामांकन होगा। ऐसे में कल ही मैंने आपको बताया था, वीडियो बनाकर मैं आपको जानकारी दिया था, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति आपका ग्यारहवीं का मासिक परीक्षा का आयोजन करने जा रहा है, जो मासिक परीक्षा तीस पाँच से शुरू होकर आठ छह तक चलेगा। ये पहला मासिक परीक्षा है, मई वाला मासिक परीक्षा। तो ये जैसे ही हम लोग अपडेट की चर्चा की है, मैं आपको रूटीन वगैरह बताया, वैसे काफी विद्यार्थियों के मन में काफी तरह का प्रश्न चला था, जैसे कि एग्जाम सेंटर अपना क्या रहेगा, पढ़ाई तो हुआ नहीं तो कहाँ पे जाकर किस विषय का एग्जाम देंगे। अगर स्कूल में जाते हैं टीचर बोलता है कि नहीं आप इसी स्कूल के विद्यार्थी ही नहीं है तो हम क्या करेंगे, एग्जाम नहीं देते हैं तो क्या होगा, क्या इसके लिए कोई बाकायदा एडमिट कार्ड आएगा, सिलेबस क्या होगा, प्रश्न कहाँ से आएंगे। तो इन तमाम प्रश्नों को आइए बिल्कुल विस्तार से समझते हैं। तो अगर आप भी इलेवेंथ में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं ओ एफ एस एस के पोर्टल पे, बिहार बोर्ड से इंटरमीडिएट सत्र 2024 से 26 में आप नामांकन के लिए इच्छुक हैं, तो ध्यान से समझिएगा, इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में मासिक परीक्षा को लेकर कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। चलिए एक एक प्रश्न को लेकर समझते हैं। सबसे पहला कि ये देखिए जो कार, जो ये बिहार बोर्ड रूटीन जारी किया है, ये काफी हास्यास्पद है, क्योंकि आप जानते हैं इकतीस तक तो आपका ऑनलाइन ही होगा, एग्जाम उन्हीं का होता है, चाहे कहीं पे भी चल जाए, दुनिया के किसी भी यूनिवर्सिटी से, कहीं किसी टॉप क्लास की यूनिवर्सिटीज में चले जाइए, वर्ल्ड लेवल का कोई भी स्कूल लीजिए, यूनिवर्सिटीज लीजिए, तो उसमें एग्जाम वो पकड़कर उन्हीं का लेगा जो कि उसमें नामांकित छात्र है। यानी एग्जाम तभी होता है। परीक्षा का मतलब क्या होता है कि मैंने इतना, टीचर कहता है कि मैं इतना आपको पढ़ाया, स्टूडेंट ने इतना पढ़ा, तो इस सिलेबस में से उसने कितना सीखा एक मंथ में। अब चूंकि बिहार बोर्ड भी जानता है कि अभी विद्यार्थी का नामांकन हुआ नहीं, क्लासेस कोई भी विद्यार्थी एक दिन भी किया नहीं, अभी विद्यार्थी को बुक वगैरह सिलेबस वगैरह कुछ भी स्कूल में बताया गया नहीं, तो फिर एग्जाम किस चीज का। तो ये जो है रूटीन वगैरह जारी करके बिहार बोर्ड अपना बता रहा है कि बिहार बोर्ड सिर्फ आप नाम लिखाता है, एग्जाम वगैरह कंडक्ट करता है, बाकी पढ़ाने वगैरह से बिहार बोर्ड को कोई भी मतलब नहीं रहता है। तो ये खुद एक हास्यास्पद है अगर आप सोचेंगे तो। ठीक है, अब तो रूटीन आ गया है, ऐसे में अपने पास क्या क्या विकल्प मौजूद है आइए हम लोग समझते हैं। अब देखिए सबसे पहले मैंने बता दिया इसमें समस्या कहाँ पे आएगा, कि सबसे प्रथम समस्या आएगा कि आपका सिलेबस को लेकर। तो देखिए इसके लिए तो बिहार बोर्ड कुछ भी स्पष्ट नहीं किया है, आपका सिलेबस वगैरह स्पष्ट नहीं किया है कि अब क्योंकि अभी नामांकन ही नहीं हुआ है तो सिलेबस वगैरह आपको ज्यादा चिंता नहीं लेना, क्योंकि अभी पढ़ाई आप शुरू ही नहीं किए, तीस से सीधे आ गया कि आपका एग्जाम होगा, तो आप सिलेबस पे तो आप उसका चिंता ही हटा दीजिए। दूसरा प्रश्न आ सकता है कि आपका एडमिट कार्ड, तो इसके लिए मासिक परीक्षा है तो कोई भी एडमिट कार्ड वगैरह जारी नहीं होता है, प्रश्न पत्र बिहार बोर्ड सेट करके भेजता है, बट आपके विद्यालय के स्तर पे ये आयोजित होता है। अब जैसे ही मैंने बताया कि एग्जाम सेंटर तो आपके विद्यालय के स्तर पर आयोजित होगा, आप कहेंगे सर मेरा तो कोई भी विद्यालय भी डिसाइड ही नहीं है, यहाँ पे ये समस्या आएगा परीक्षा सेंटर को लेकर। तो देखिए परीक्षा सेंटर बिहार बोर्ड जो ऑफिशियल जानकारी दे रहा है उसमें बता रहा है कि जो विद्यार्थी बिहार बोर्ड से दसवीं की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए हैं वो तो जहां से दसवीं की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए हैं वहीं पे जाके इलेवेंथ में अपना मतलब कि पढ़ाई करें और एग्जाम वगैरह दे। ठीक है, चलिए ये एक मतलब कि विकल्प हुआ।
अच्छा, जो विद्यार्थी वैसे हैं कि जो टेंथ में है, ठीक है, और जहां से टेंथ उत्तीर्ण किए वहां पे इलेवेंथ ट्वेल्व है ही नहीं, और जो विद्यार्थी CBSE, ICSE, other state board के हैं तो वो कहाँ पे जाएंगे, तो उनके लिए बिहार बोर्ड बताया कि आप अपने नज़दीकतम जो भी आपका घर है वहाँ से जो भी बिहार बोर्ड के अंतर्गत मान्यता प्राप्त जो भी विद्यालय प्लस टू विद्यालय है उसमें जाकर आप एग्जाम दे सकते हैं। अब वहाँ पे समस्या ये है कि मान लीजिए वहाँ पे टीचर अगर आप जाते हैं, आप बोलते हैं कि आपका तो मेरे पास प्रश्न पत्र ही खत्म हो गया, क्योंकि जो भी विद्यार्थी थे तो उसका क्या, उनको मैंने प्रश्न पत्र वितरित कर दिया, आपका तो नामांकन ही नहीं है, इतना ही प्रश्न पत्र मिला है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, तो बिहार बोर्ड नहीं बताया है, तो अपने आप में हास्यास्पद है, ये ऑफिशियल अपडेट में आपको शुरू में ही बता दिया। अच्छा, दूसरा समस्या ये आएगा कि ठीक है, जो विद्यार्थी मान लीजिए टेंथ उत्तीर्ण किए हैं तो वहां पर जाकर वो विद्यार्थी तो इलेवेंथ का एग्जाम दे सकते हैं, वो बोलेंगे मैं यहीं पे टेंथ का एग्जाम उत्तीर्ण किया हूं, लेकिन वहां पे अलग समस्या उत्पन्न होगा। समस्या क्या उत्पन्न होगा कि इलेवेंथ में हमारा कौन सा स्ट्रीम है ये स्कूल के टीचर को कैसे मालूम चलेगा। ठीक है, अगर मान लीजिए ठीक है स्टूडेंट ईमानदार है, वो डिसाइड कर लिया कि मैं आर्ट्स का हूं, मैं कॉमर्स का हूं, मैं साइंस का हूं, ये उसने डिसाइड कर लिया। फिर वहां पे भी समस्या आएगा कि साइंस का विद्यार्थी है तो बायो से है कि मैथ से है, ये टीचर को मालूम नहीं है। कॉमर्स का विद्यार्थी तो कॉमर्स में कौन कौन सब्जेक्ट लिया है, आर्ट्स में तमाम सब्जेक्ट है, हिंदी इंग्लिश को छोड़कर तमाम सब्जेक्ट है। कोई विद्यार्थी हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी रखता है, कोई विद्यार्थी साइकोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, फिलोसफी रखता है। तो वो अभी तो रजिस्ट्रेशन हुआ नहीं, उसने तय किया नहीं, ना ही क्लासेस चला कि वो कौन कौन सा विषय, अभी तो सिर्फ आप आवेदन किए होंगे तो आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स ऐसे आप भर दिए होंगे बस। तो अभी सब्जेक्ट तो डिसाइड ही नहीं हुआ है कि किस विद्यार्थी का किस सब्जेक्ट से एग्जाम होगा, तो टीचर किस विद्यार्थी को किस सब्जेक्ट का प्रश्न पत्र देगा। ऐसा अगर स्टूडेंट चाहे तो बोल सकता है कि मैं आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स तीनों का तीन कॉलेज में अप्लाई किया हूं। ये भी विकल्प मौजूद था कि एक कॉलेज में आर्ट्स के लिए, एक कॉलेज में साइंस के, एक कॉलेज में आप कॉमर्स वगैरह के लिए विकल्प दे सकते हो। तो क्या तीनों स्ट्रीम का वो एग्जाम देगा, क्योंकि अभी तो उसका नामांकन हुआ नहीं, वो स्ट्रीम, वो एक स्ट्रीम पे फोकस नहीं है, और उसने अगर एक स्ट्रीम चुन भी लिया तो वो किस विषय का एग्जाम देगा। ये तो तमाम कंफ्यूजन है, हास्य, हास्यास्पद जो है ये रूटीन बिहार बोर्ड जारी किया है। किसी भी एक्सपर्ट से आप पूछेंगे तो बोलेगा कि मतलब कि क्या ही इस पे कुछ बोला जा सकता है कि बिहार बोर्ड है, इसलिए मैं बोलता हूं यहाँ पे कभी भी कुछ भी हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न आता है कि हाँ हम एग्जाम में नहीं जाते हैं तो क्या होगा। तो जनरली जो टेंथ, ट्वेल्व, नाइन्थ के परीक्षार्थियों को बिहार बोर्ड ये रूटीन जारी करके बताता है कि जो भी विद्यार्थी आपके एग्जाम में सम्मिलित नहीं होंगे उनका नामांकन रद्द कर दिया जाएगा। अब देखिए नामांकन रद्द करने के लिए, नाम काटने के लिए नाम लिखाना भी तो जरूरी है। आप किसका नाम काट देंगे, जो विद्यार्थी नाम ही नहीं लिखाया उसका कैसे आप काट सकते हैं। पहले एडमिशन होना जरूरी है, मतलब कि नामांकन होगा तभी तो आप नाम काट सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि बिहार बोर्ड इतना बड़ा गलती, इतना हास्यास्पद अपने आप पे, जो कि कोई भी सुने तो हंसेगा कि बिहार बोर्ड कैसा बोर्ड है, तो फिर ये फैसला क्यों लिया? क्योंकि बिहार बोर्ड देखिए पीछे अपडेट जारी किया था कि जो विद्यार्थी जहां से दसवीं उत्तीर्ण किया वहां पे जाके क्लासेज वगैरह करे।
बट वहां पे अटेंडेंस इलेवेंथ का जीरो परसेंट था, क्योंकि अटेंडेंस अभी है ही नहीं, विद्यार्थियों का नाम लिखाया ही नहीं। तो इसलिए बिहार बोर्ड एक नया चीज कंफ्यूजन क्रिएट किया कि आपका एग्जाम भी हो रहा है, भले ही आपका पढ़ाई वगैरह हो या नहीं, नामांकन वगैरह हो या नहीं, ताकि इसी डर से आपके विद्यार्थी जाए। तो अब देखिए इसमें जो है अभी तो इसका परीक्षा से आपको कोई चिंता लेने की आवश्यकता नहीं, आपको इच्छा पे इच्छा होता है तो जाइए, नहीं इच्छा होता है तो नहीं जाइए, क्योंकि एक क्राइटेरिया नहीं है कि आप एग्जाम देंगे तब एडमिशन होगा। वो होता है उसे तो बोलते हैं हम लोग एंट्रेंस टेस्ट, ये तो है कि सिलेबस वाला टेस्ट। तो अभी विद्यार्थी का कंफ्यूजन है कौन सा उसका सब्जेक्ट अभी ये भी पता नहीं, तो कैसे एग्जाम देगा। और रही बात एग्जाम नहीं देने पर बिहार बोर्ड नाम काटता है, तो वो भी उस भी डर से आप मुक्त हैं, क्योंकि आपका अभी नाम लिखाया नहीं तो नाम लिखाने से पहले नाम थोड़ा वो कट जाएगा, नहीं कटेगा। देखिए कितना मतलब हास्यास्पद बात है जो बिहार बोर्ड ने रूटीन वगैरह जारी किया है, ये खुद मतलब आप समझ सकते हैं, थोड़ा सा इसका विश्लेषण करेंगे तो। तो ऐसे मैंने ये रूटीन किस दिन किस विषय का एग्जाम होगा पीछे मैं आपको डिटेल में जानकारी दे दिया हूँ एक वीडियो बनाकर, आप नहीं देखे होंगे तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या ये वीडियो खत्म होगा तो यहाँ आप कहीं पे भी स्क्रीन पर मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख लीजिएगा, आप रूटीन समझ सकते हैं। अगर आपको एग्जाम देने जाना है तो कहाँ देने जाना है तो मैं बता दिया, जहां से आप दसवीं उत्तीर्ण किए वहीं पर अगर आपको इच्छा है तो ग्यारहवीं में आप क्लासेज भी कर सकते हैं और जाकर एग्जाम वगैरह भी दे सकते हैं, भले आपका एडमिशन कहीं पर भी हो। या आप अगर अदर स्टेट बोर्ड के छात्र हैं या आपके ऐसे ही स्कूल से आप दसवीं के हैं जहाँ पे टेन प्लस टू नहीं है, तो आप घर के निकटतम स्कूल कॉलेज से जाकर आप एग्जाम वगैरह दे सकते हैं, क्लासेज वगैरह कर सकते हैं। और बाकी आपको नामांकन से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो गूगल सर्च बॉक्स में A r carrier point search करके A R career point dot com website, यहाँ पे जो स्पेलिंग लिखा हुआ आ रहा होगा यहीं सर्च करके A R career point dot com website पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने इस तरह वेबसाइट ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप एक एक जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे नामांकन से संबंधित आपका सभी अपडेट है। जैसे अभी देखिए यहाँ पे इकतीस तक डेट वगैरह बढ़ा है तो सभी अपडेट यहाँ पे है। यहाँ पे इलेवेंथ का मेरिट लिस्ट वगैरह कब आएगा, कहाँ से यहाँ से फॉर्म वगैरह भी भर सकते हैं, हर एक जानकारी यहाँ पे है आपके इलेवेंथ से संबंधित। और नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो एक क्लास इलेवेंथ नामक यहाँ पे देखिए सेक्शन मिल जाएगा और इसमें देखिए यहाँ पे है ग्यारहवीं मई मासिक परीक्षा का रूटीन, यहाँ पे देख लीजिए इंटर सत्र दो हज़ार चौबीस से छब्बीस का यहाँ पे देख रहे हैं ना इलेवेंथ कैटेगरी में। तो यहाँ से आकर और क्लियर जानकारी आप सभी चीज़ ले सकते हैं और ये रूटीन वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हैं। इलेवेंथ कैटेगरी में जो यहाँ पे सबसे पहला पोस्ट है इस पे क्लिक करके, ठीक है। तो यहाँ पे रूटीन वगैरह भी आपको A R career point dot com website पे मिल जाएगा और नामांकन से संबंधित हर एक जानकारी। उम्मीद करता हूँ अब आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। अब आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको एग्जाम देने जाना है कि नहीं और क्या और सब जो भी आपके मन में प्रश्न चल रहा था जो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछे थे, तो हर एक प्रश्न का जवाब इस वीडियो में देने का प्रयास किया हूँ। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।